हेलो दोस्तों, all in one TET channel में आप सभी का स्वागत है। 18 माह का एनआईओएस डीएलएड स्वीकृत, उलझन में फंसा शिक्षा विभाग और बहुत जल्द बिहार प्राइमरी शिक्षक नियोजन प्रक्रिया को आगे बढ़ाने को लेकर नई शेड्यूल जो है जारी हो सकती है, बहुत जल्द आपको देखने को मिलेगा। दोस्तों मैं बता दूं कि एनआईओएस से डीएलएड किए हुए अभ्यर्थियों के लिए एमएचआरडी मिनिस्ट्री के ऑर्डर पर एनसीटीई ने एक लेटर जारी कर दी है और पटना हाईकोर्ट के वर्डिक्ट जो सुनवाई हुई है उसको मान लिया गया है। यानी कि एनआईओएस डीएलएड वाले जो है अब जो उन्हें 30 दिनों का समय दिया गया था आवेदन करने के लिए और बिहार सरकार शिक्षा विभाग आवेदन करने की समय नहीं दी और एनसीटीई को पत्र फॉरवर्ड कर दी कि आगे क्या करेगी। इसको लेकर एनसीटीई के तरफ से कोई जवाब नहीं मिली और फाइनली एमएचआरडी मिनिस्टर पोखरियाल जी के कहने पर एनसीटीई ने लेटर को जारी कर दी और पटना हाईकोर्ट के वर्डिक्ट जो सुनवाई है उसको ही स्वीकृत कर दी। वहीं पे शिक्षा विभाग के मन में अब उलझन पैदा हो चुकी है। शिक्षा विभाग बिहार सरकार बार-बार ये हवाला देती थी कि सरकार जो है एलपीए में जाएगी और जजमेंट आने से लेकर आज तक एलपीए में नहीं गई और विभाग जो है वो कह रही है कि अब उलझन पैदा हो रहा है बहाली प्रक्रिया शुरू करने में। टी के पत्र मिलने के बाद प्राथमिक शिक्षा निर्देशक डॉक्टर रणजीत कुमार सिंह का कहना है, ऐसी जानकारी मिल रही है कि एनसीटीई ने ऐसी पत्र जारी किया है। इस मामले में सबसे पहले विभाग के शीर्ष अफसरों से बातचीत की जाएगी, उनके मार्गदर्शन के आधार पर ही निर्णय लिया जाएगा। हालांकि एनसीटीई ने अपनी स्पष्टीकरण में कोर्ट की सहमति जताई है, इसलिए उसके रुख के साथ विभाग को जाना पड़ सकता है। स्टेटमेंट से ये पता चल रहा है कि ये जो है एनसीटीई वाली लेटर जो है पढ़ चुके हैं और इनका कहना है कि शीर्ष स्तर के अधिकारियों से बात होगी और बात करने के बाद अब जो है आगे की रुख अपनाई जाएगी और शिक्षा विभाग जो है बहुत जल्द नई रुख अपनाएगी। आगे क्या करती है एक से दो दिनों में बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। साथ ही एनआईओएस से डीएलएड अभ्यर्थियों की भागीदारी के लिए नई शेड्यूल जो है जल्द जारी हो सकती है।
जैसे ही अपडेट आती है दोस्तों, आप सभी अभ्यर्थियों को प्रोवाइड कर दिया जाएगा। शिक्षा विभाग जो है बहुत जल्द ठोस कदम उठाएगी और प्राथमिक नियोजन में भागीदारी के लिए आवेदन करने का समय अब एनआईओएस वाले को मिल सकता है। अब आगे जो है नियोजन की प्रक्रिया को लेकर और एनआईओएस डीएलएड वाले अभ्यर्थियों को नियोजन में भाग लेने को लेकर अब शीर्ष अधिकारियों से बातचीत होगी और बातचीत के बाद आगे की प्रक्रिया जो है संपन्न होगी। जो भी अपडेट आती है आप सभी अभ्यर्थियों को समय-समय पर उपलब्ध कराई जा रही है। वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, हो सके तो अपने दोस्तों में से शेयर भी कर दीजिए। पूरे वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।